आज कोई बैतरेन यूनिवर्सिटिस के बारे में बताएंगे तो दिमाग में आते है ओक्सफोड ये और केम्ब्रीज जैसे नाम लेकिन एक कमाल की बात बताऊं कड़ी 1500 साल पहले कहानी कुछ और ही था क्योंकि तब भारत में थी एक ऐसी यूनिवर्सिटी जो अज दुनिया की सबसे पुड़ाने यूनिवर्सिटी में एक है नालंदा नालंदा सब तीन सब्द से बना है ना आलम दा इसका मतलब है एक ऐसा उपहार जिसकी कोई सीमा ना हो बाकि जैसा नाम बैसकाम इस यूनिवर्सिटी में ग्यान का भंडार था यह सिर्फ धार में ग्रंथ ही नहीं बलकि लिटरेचर, थियोलोजी, लॉजी, मेडिसिन और फिलोजाफी जैसे कई सब्जिक्ट पढ़ाया जाते थे और तो और हर सब्जिक्ट का भरफूर ग्यान देने के लिए बनाए गई थी नौ मंजिला लाइवेडि जिसमें लाग दो लग नहीं, नब्बे लाग से ज़्यादा बूक और मैनुस्क्रिप्ट थी ये यूनिवर्सिटी 700 साल तक दुनिया को सीख दे रही लेकिन नालंदा ने कई वर हमलों की मार्ट को भी झेला आखिरकार बारावप्ति सतब्दी में एक हमले में वोक्तियर खल्जी ने नालंदा को जला दिया और माना जाता है कि इसकी लाइबेरी तीन महीने तक जलती रही और ग्यान का वो खजाना जो समल के रखा गया था वो धुए में खो गया उस बक्त जब नालंदा काई बुलेंदियों को छूँ रही थी वो एक विसाल बुद्ध मट का हिस्सा थी जिसके खंड आज भी सतवान एकोर्ड में फैली ये साइट में नजर आते हैं कुछ रेकोर्ड के मुताबिक नालंदा दरसल आम के बगिच में बनी थी जिसे पांस सो बैपाडियों ने गोतम बुद्ध को तौफे में दिया और आर्केलोजियों के हिसाब में नालंदा को फिक्स सेंचूरी बीसी में गुप्त कल में बना गया था उसके बाद गुप्त कल में इस जगह का और डेवलोम्मेंट हुआ और यह एक बिहर से साथ 20 सताब्दी तक महा बिहर बन चुका था अलाग अलग दौड में यह कई टीचर पढ़ाया जैसे नागर जुना बुद्ध पालिता संत्रक्सिता और आडियादे और जानते हैं स्ट्यूरिस कौन थे चाइनिश टुवेला यौंग संग जैसे कई लोग जो दुनिया भर से यह खीचे चले आते थे यहां पर पूरे बिस्त से चीन से मैनमर से सीलांका से और इक प्रांथ के लोग इस जगह पर सिख्षग्रहन करने के लिए आया करते थे इस महा बिहार में लेकिन सब के बाजूत नालोंदा वक्त की मार को नहीं जहल पाई इसलिए डॉक्टर अबदूल कलम की पहले से नालोंदा ने एक मोडर्न इंटरनेशनल उनिवर्सिटी के रूप में फिर से जनम लिया नालोंदा जैसे उनिवर्सिटी इस बत का सबूत है कि भारत का ग्यान सदियों से दुनिया को रौसन कर रहा है हम उम्मीद करते हैं कि वक्त एक बर फिर करवड लेगा और बैतरेन एडूकेशन की तलस करता हर इंसन कहेगा इट हैफिन्स अनले इन इंडिया